क्लास में सबसे पहले रीडिंग मॉड्यूल को डिस्कस करेंगे, ठीक है। कल हमने अपनी list of heading की जो टाइप थी उसको हमने डन कर लिया है। सो आज देखते हैं हमारी कौन सी रीडिंग है। अगर हम रीडिंग के नेम की बात करें तो रीडिंग का नेम है एक्सरसाइज फॉर द माइंड। तो देखते हैं इसमें हमें कौन से क्वेश्चंस है वो दिए हुए हैं और कैसे उनको हमने सॉल्व करना है। दस दिन अगर आप मेरी क्लास लगा लोगे ना, दस दिन के बाद आप देखना आपकी रीडिंग में डेफिनेटली आपको जो इम्प्रूवमेंट है वो देखने को मिलेगी। क्योंकि अगर मैं आपको बुकलेट दूंगी तब आपकी रीडिंग इम्प्रूव नहीं होगी। आप चाहे दिन की चार रीडिंग सॉल्व करो चाहे पांच सॉल्व करो, वो इम्प्रूव नहीं होगी जब तक आपको स्ट्रैटेजी नहीं पता होगी कि अटेम्प्ट कैसे करनी होती है, कौन सी टाइप के लिए कौन सी स्ट्रैटेजी है, तब तक आपकी जो रीडिंग में स्कोर है वो नहीं है। आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है मैच द पीपल, जिसको हम बोल देते हैं listofpeople या फिर लिस्ट ऑफ रिसर्चर बोल देते हैं। वो टाइप आज हम लोग अपनी ऑनलाइन क्लास में डिस्कस करेंगे, जो कि बहुत इजी टाइप होती है। अगर आप इसको समझ लेते हो तो फ्री का आपका एक बैंड आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले जब भी आपको रीडिंग करनी है, सबसे पहला काम क्या है, इंस्ट्रक्शंस को पढ़ना। सो इंस्ट्रक्शन क्या है, you may use any letter more than once. ये चीज का ध्यान रखो। अगर ये आपको नोट दिया हुआ है you may use any letter more than once, तो हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाओ कि डेफिनेटली कोई ना कोई लेटर होगा जो कि रिपीट होगा, ठीक है। ये जो इंस्ट्रक्शन है तभी दी होती है जबकि हमारा जो लेटर है आंसर का वो रिपीट होगा ही होगा। अब देखो, जब हमने इंस्ट्रक्शंस को अच्छे से रीड आउट है वो कर लिया, उसके बाद आपने इनको काउंट करना। ये हमारे पास कितने ऑप्शंस, चार ऑप्शंस है हमारे पास, ठीक है। और हमारे पास क्वेश्चंस कितने हैं, क्वेश्चन है हमारे पास एट, जिसका हमने आंसर देना है वो हमारे पास एट है, ऑप्शन हमारे पास फोर है। सो इट मीन्स कि ये जो ऑप्शंस हैं ये रिपीट होंगे। जैसे एक राइटर होगा, हो सकता है उसने दो बातें की हो, तीन बातें की हो इनमें से, ठीक है, वो हमने फाइंड आउट है करना। तो सबसे पहला काम इंस्ट्रक्शंस को रीड आउट करना, दूसरा काम काउंटिंग करना, तीसरा काम सबसे इम्पोर्टेंट क्या है, ये जो राइटर के नेम्स है, ठीक है, ये जितने भी राइटर्स के नेम है इसको आपने पैसेज में जाकर अंडरलाइन करना है। एक राइटर की बात चाहे दो जगह दी हो, तीन जगह दी हो, उसका नेम आपने अंडरलाइन है करना है। अब मैं आपको बता जैसे यहाँ पर देखो, एक मुझे ये बात मिली, सेम उसी राइटर की बात मुझे यहाँ पर भी मिली और यहाँ पर भी मिली। जितनी बार मुझे उसकी बात मिल रही है मैं उसको अंडरलाइन कर रही हूँ। फिर ये मुझे बात मिली, फिर ये बात मिली, जहां जहां पर मुझे बात मिल रही है मैं उसको सिर्फ अंडरलाइन करना है। ये देख सकते हो आप लोग, ठीक है। ये आपका थर्ड स्टेप होगा। ये आपने सीक्वेंस वाइज फॉलो करना, अगर फॉलो कर लेते हो ना तो वो आपका स्कोर पक्का आएगा। ये बात ध्यान से पहले मैंने क्या किया कि ये जो है ना फर्स्ट पेज को ओपन कर लिया मैंने अपना, ठीक है। ये जो राइटर का नेम है यहाँ से मैंने पढ़ना शुरू करना है। इस लाइन की स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक मैंने सिर्फ पढ़ना है और मुझे मेरा आंसर है वो इसके बीच में ही मिलेगा। ये बात आपने ध्यान में रखनी है। अब पढ़ के देखते हैं क्या बोल रहा है। And on its website, Mind a Gym trades on a quote from Susan Greenfield, one of the Britain best known neuroscientists. ये जो ग्रैंडफील्ड है सबसे बेस्ट न्यूरोसाइंटिस्ट थे ब्रिटेन के। It is bit like going to gym. If you exercise your brain, it will grow. अगर आप अपनी ब्रेन की एक्सरसाइज करते हो तो डेफिनेटली आपका जो ब्रेन है वो ग्रो होता है। अब सपोज करो आपकी ट्रांसलेशन आपको नहीं आती, अब देख लेते हैं इसमें किस चीज की बात हुई है। माइंड, जिम, एक्सरसाइज, ब्रेन, इसकी बात हुई है। मेन मेन सी बात हमने फाइंड आउट कर ली। अब पीछे जाके मैच कर लेते हैं कौन सी ऑप्शन के साथ ये सारी बात। सो पीछे हमने कोई भी स्किल ट्रेनिंग की बात नहीं पढ़ी, ठीक है। मेंटल कुछ भी इसकी बात नहीं हुई है। Creativity no, connections no, school no, IQ no, inspiration no. बचा क्या हमारे पास? सेवन। सेवन को एक बार पढ़ना। Mental workout, workout means exercise, brain की बात हुई थी। डेवलपमेंट वहां पे क्या था? ग्रो, ओके। जिम भी था उसमें, यहाँ पर भी जिम है, ठीक है। तो इसका जो आंसर हमारा आएगा सेवेंथ का, वो हमारा आएगा सुसान वाला। सो मीन्स सेवन का आंसर है हमारा सी। ये बात किसने की है? सुसान ने की है। नेक्स्ट हमारे पास ये है, सो देख लेते हैं इन्होंने क्या बात की हुई है। न्यूरोबायोलॉजिस्ट, ये न्यूरोबायोलॉजिस्ट थे इस यूनिवर्सिटी में, आर्ग्यू that, क्या चीज बताई है, as many of do not have motivation to get enough physical exercise. बहुत सारे लोगों के पास क्या है, मोटिवेशन नहीं है फिजिकल एक्सरसाइज को करने का। तो we have lack sufficient mental stimulation to keep our brain in form, जिसकी वजह से क्या है हमारा जो ब्रेन है वो फॉर्म में नहीं रहता है। फॉर्म में मीन्स वो फिट नहीं रहता है। Since we all are busy with family and household work, क्योंकि हम सभी लोग अपनी फैमिली, जॉब और हाउस होल्ड वर्क में बिजी रहते हैं। क्या चीज ऑप्शन नंबर सेवन तो किसी का नहीं आएगा क्योंकि ऑलरेडी हो चुका है, बाकी हम लोग देख लेते हैं। सो वर्ड नहीं पढ़ा पीछे, ठीक है, कुछ भी न्यूरोलॉजिकल टेक्निक की बात नहीं पढ़ी है, क्रिएटिविटी वर्ड नहीं आया, कनेक्शन भी नहीं पढ़ा हमने, कोई स्कूल की बात वो भी हमने नहीं पढ़ी है, आईक्यू नहीं पढ़ा, बचा क्या हमारे पास six. We do not have enough inspiration to keep our brain fit. Inspiration means motivation, हमारे पास मोटिवेशन नहीं है जिससे क्या हम अपने ब्रेन को फिट रख सके। अब ब्रेन फिट की जगह पर वहाँ हमें क्या था, ब्रेन इन फॉर्म। हमारे पास मोटिवेशन नहीं है कि कैसे हम लोग अपने ब्रेन को फॉर्म में रख सकते हैं। अब इन सो ये हमारे पास नेक्स्ट, इसकी स्टार्टिंग लाइन से एंडिंग लाइन तक ही पढ़ना होता है। अगर ओवर रीड करोगे तो कभी भी आंसर आपको नहीं मिलेगा। सो हमेशा हमने लिमिटेड ही पढ़ना होता है इसमें। सो देखो, well up to a point at well what I am really talking about is brain maintenance rather than bulking up your IQ. उन्होंने क्या चीज बताई है कि अगर हम एक्सरसाइज करते हैं उससे हमारा ब्रेन मेंटेन रहता है, आईक्यू बल्क नहीं होता, आईक्यू डेवलप नहीं होता, ब्रेन हमारा मेंटेन रहता है एक्सरसाइज करने से। अब यहाँ पे हम लोग मैच कर लेते हैं अभी किसके साथ ये सारी बातें मैच होती है। सिक्स्थ टू सेवन किसी का आंसर नहीं आ सकता, ठीक है, बाकी देख लेते हैं। अभी पहले आपने वो सभी ऑप्शंस को कट करना होता है जो हमने पीछे वर्ड पढ़े ही नहीं है। अब देखो यहाँ भी हमने पीछे कोई भी बात स्किल की नहीं पढ़ी है, ठीक है, कुछ भी हमने न्यूरोलॉजिकल टेक्निक नहीं पढ़ा है, क्रिएटिव नहीं आया, कनेक्शन नहीं आया, स्कूल नो, बचा क्या हमारे पास option number eight, mental exercise are for keeping your brain healthy instead of improving IQ. IQ की बात थी, इम्प्रूविंग की जगह पर बल्किंग अप था, ब्रेन हेल्दी की जगह पर ब्रेन मेंटेनेंस था। तो मीन्स एट्थ का आंसर भी हमारा आएगा डी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। अब ये जो है ये मैं सिर्फ आपको रीड आउट करके बताऊँगी, आंसर आप सभी ने लगाना है, ठीक है। जिस बच्चे को ट्रांसलेशन नहीं आती है, ट्रांसलेशन के ऊपर इतना फोकस मत करो, मैं आपको फिर भी आपकी जो रीडिंग है वो इम्प्रूव करके बताऊँगी कि किस तरीके से इम्प्रूव होगी। इसमें आपने सिर्फ क्या है वर्ड अपने माइंड, इसमें सिर्फ आपने वर्ड माइंड में रखने हैं, लाइंस का मीनिंग नहीं निकालना आता तो छोड़ दो, ठीक है। Neurologists have proved time and again that people who lose brain cells suddenly during a stroke often sprout new connection to compensate for the loss. Okay, इसमें जो भी बात हुई है आप देख लो, ठीक है, जितना आपको समझ में आता है आप उतना देखो। जिस वर्ड का मीनिंग नहीं पता छोड़ दो उसको। जरूरी नहीं होता कि आपको हर एक वर्ड का मीनिंग पता होना चाहिए। अगर आपको नहीं पता तब भी आप रीडिंग कर सकते हो, तब भी आप नाइन बैंड को हिट। जैसे ही मैं कट करती हूँ ना, आपने भी पेंसिल के साथ ऐसे कट कर देना है, ठीक है, ऐसे ही आपने वहां पे कट कर देना है, प्रैक्टिस में भी और एग्जाम में भी कर सकते हो, ठीक है। ऐसे कट कर देना ताकि आपको एलिमिनेट करने में कोई प्रॉब्लम ना हो। अब देखते हैं अभी यहाँ से कौन सा वर्ड वहां पे मैच होता है हमारे साथ। कोई स्किल तो नहीं आया अभी, ये तो नहीं आ सकता, ठीक है। न्यूरोलॉजिकल टेक्निक नहीं पढ़ा हमने, कोई भी टेक्निक की बात हो रही हो। क्रिएटिव फेल कुछ भी नहीं था इसके रिलेटेड। स्कूल की बात नो। बचा क्या हमारे पास? टेन। कनेक्शन थे ना, न्यू कनेक्शन डेवलप होते हैं, ठीक है। लॉस, ये भी वर्ड पीछे आया था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा हमारा, जो टेन वाला है इसका आंसर भी हमारा आएगा डी। ओके, क्लियर हुआ। अब नेक्स्ट देखते हैं, ये है नेक्स्ट हमारे पास क्या बोल रहे हैं ये, dismisses most of most of the neurological approaches, nevertheless there are specific mental skills we can learn. ठीक है, सिर्फ उस लाइन की स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक की मैं रीड आउट कर रही हूँ, ना मैं ऊपर जा रही हूँ ना मैं नीचे रीड कर रही हूँ। लिमिटेड पढ़ोगे तो आंसर हमेशा क्लैरिटी के साथ मिलता है, जब ज्यादा पढ़ते हो, ओवर रीड करते हो, तब प्रॉब्लम आती है। अब सभी लोग मेरे को इसका आंसर ना चैट बॉक्स में बताओ क्या हो सकता है। पहले आपने उसको कट करना है जो वर्ड आपने पढ़ा नहीं है, ठीक है ना। जो जो ऑप्शंस हो गए हैं पहले मैं वो कट कर देती हूँ ताकि आप लोगों की हेल्प हो सके एलिमिनेट करने में, ठीक है। सो ये सारे ऑप्शंस हो चुके हैं। अब देखो आपने जो पीछे बात पढ़ी है वो किसके साथ, यस वेरी गुड, सभी ने आंसर आप बिल्कुल एक्यूरेट लगाया है। सो इसका आंसर कौन सा आएगा, ट्वेल्व, ठीक है। देखो हमने कोई स्कूल नहीं पढ़ा पीछे, ठीक है ना, कोई भी क्रिएटिविटी की बात पीछे नहीं हुई अभी, कोई स्किल ट्रेनिंग कुछ भी नहीं हुआ। बात क्या हुई थी, न्यूरोलॉजिकल टेक्निक्स, वहां पे क्या चीज गिवन थी, न्यूरोलॉजिकल अप्रोचेस, ठीक है। तो इसका आंसर हमारा कौन सा आएगा, ट्वेल्व। अब आपको पता चल गया ना कि किस तरीके से हम इसको कर सकते हैं। जो मैंने सीक्वेंस ऑफ स्टेप्स आपको बताया ना इसको सॉल्व करने के लिए, वही आपने फॉलो करने हैं। उसके बाद आप मैजिक देखना कि आपके आंसर कैसे सॉल्व होंगे, ठीक है। कभी भी फुल रीडिंग मत करो, अगर आपका स्कोर ना आता तो फुल रीडिंग कभी नहीं करनी है। आज आपका मेरे पास फोर्थ डे है, जैसे मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है, फुल रीडिंग कभी नहीं करनी, ठीक है, फुल रीडिंग नहीं करनी है जब तक मैं आपको नहीं बोलूंगी, ठीक है, क्योंकि हर एक चीज को करने का एक पैटर्न होता है। तो अगर मैं आपके ऊपर पूरा बर्डन डाल दूंगी कि नहीं आपने तो फोर्टी क्वेश्चन करने हैं, तब नहीं होगा, ठीक है। जो चीज मैं बता रही हूँ उसके ऊपर फोकस करके देख लो। अब ये हमारे नेक्स्ट राइटर हैं, इन्होंने क्या बोला है, is that most of us never get proper training in these skill. इन्होंने क्या चीज बताई है कि प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है इस स्किल में, प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं है। बस इस लाइन की स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक मैंने पढ़ लिया, दैट्स इट। अब इसको मैच कर लेते हैं, चलो देखते हैं, पहले तो इसको कट कर देते हैं जो जो हो गए थे हमारे, ठीक है। हमेशा अब क्या बचा हमारे पास, ये तीन बच्चे हैं। देखो स्कूल की बात तो हमने कहीं पर नहीं पढ़ी तो ये तो नहीं आ सकता, क्रिएटिविटी नहीं पढ़ा, बचा क्या हमारे पास thirteen. Majority of the people do not have appropriate skill training for brain, definitely यही बात हुई थी, उसमें हमने यही तो बात पढ़ी है ना। मेजोरिटी ऑफ पीपल, वहां पे क्या था, most of us don't have appropriate skill training, yes training की बात ही वहां पे हुई थी, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, थर्टीन का ए आंसर आएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, एक हमारे पास बचा है स्कूल वाला और दूसरा बचा हमारे पास क्रिएटिविटी। अब ये हम देख लेते हैं अभी इसमें किस चीज की बात हो रही है। अब यहाँ पे मैं स्कैन करके आपको बता देती हूँ, आप स्कैन भी कर सकते हो, जब आपके दो तीन क्वेश्चंस रह जाते हैं ना तो आप स्कैन करके भी कर सकते हो, टाइम सेव आपका आराम से हो जाएगा। जिस बच्चे को टाइम सेव की प्रॉब्लम है ना वो ये सारी ट्रिक्स को फॉलो किया करो, ठीक है। जब तीन चार क्वेश्चन रह गए हैं तो आप आराम से स्कैन करके भी करोगे ना तो वो एक्यूरेट ही जाती हैं। अब देखो इसमें कोई स्कूल की बात नहीं है, किसकी बात है, क्रिएटिविटी की बात है। मीन्स जो बैलेंस वाला है वो, वो कौन सा आएगा, क्रिएटिव। सो ये रहा क्रिएटिविटी वाला। सो इसका आंसर कौन सा आएगा हमारा, बी, ठीक है, क्योंकि ये बात किसने की है, बी वाले राइटर ने की है, ठीक है। अब हमारे पास एक बच्चा है स्कूल वाला, सो देख लेते हैं ये स्कूल वाली बात है वो कौन से राइटर ने की है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मुझे मेरी लास्ट क्वेश्चन की लोकेशन मिल चुकी है और यहाँ पे मुझे स्कूल्स की बात भी मिल चुकी है, ठीक है। तो स्कूल वाले का आंसर कौन सा आएगा, क्लैक्सटन वाला, वो हमारा आंसर है, आ जाएगा, ठीक है।
बच्चे को इसके बाद भी प्रॉब्लम होगी उसको डेफिनेटली सेपरेटली टीच किया जाएगा, ठीक है। बट आपने जो मैंने स्टेप्स बताए हैं मेरे सामने अभी फॉलो करो उसको। हर एक बच्चे से एक एक क्वेश्चन अभी मेरे सामने यहाँ पे सॉल्व करवाया जाएगा, वो खुद ही सारे स्टेप्स को फॉलो करेगा, ठीक है। कैसे लोकेशन फाइंड आउट करनी सब कुछ वही बताएगा। फिर देखना आपकी रीडिंग कैसी है, वो इम्प्रूव होगी, ठीक है।